जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका सारथि त्रिशला के साथ। शुक्र हमारे जीवन के अंदर एक बहुत महत्वपूर्ण ग्रह है। विलासता देते हैं, वैभव देते हैं, जीवन के अंदर आकर्षण देते हैं, प्रेम देते हैं, हमारी सेक्स लाइफ को इम्प्रूव करते हैं, हमारे जीवन के अंदर तरंगे देते हैं, उमंग देते हैं, हमें जीवन जीने की अलग अलग ही शैली सिखाते हैं। जिनका शुक्र अच्छा होता है ऐसे लोगों का लोगों पर प्रभाव ही कुछ अलग पड़ता है। आप कुछ ना भी बोले तो भी आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपकी आंखें, आपके बाल, आपके हाथ, आपके बोलने का तरीका, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं इंसान को इम्प्रेस कर जाती हैं। आपका सिर्फ किसी के बीच में उपस्थित होना ही आपको उसकी आंखों में बसा जाता है। अगर जिसका शुक्र अच्छा होता है ऐसे व्यक्ति का अगर रंग सांवला हो, काला हो, नैन नक्श भी बहुत अच्छे ना हो, तब भी वो सबका चहेता बना रहता है। ऐसे इंसान के बाद घर, बंगला, जेवर, जायदाद, इन सब की कभी कमी नहीं आती। ऐसे लोगों का उठना बैठना हमेशा बहुत अच्छे लोगों से होता है। हाई सोसाइटी में ऐसा बंदा हमेशा खुद को फ्लो करता है। ऐसा इंसान हमेशा पेज थ्री में बना रहता है। ऐसा इंसान हमेशा सुर्खियों में रहता है और लोगों की नज़रों में हमेशा चढ़ा रहता है। लेकिन जिसका शुक्र मंद हो या जिसका शुक्र खराब हो, उस व्यक्ति को क्या करना चाहिए? तीन आसान तरीके बताने जा रही हूँ। शुक्र के ऊपर एक पूरा फुल ऑन एपिसोड बनाने वाली हूँ, जिससे आपके जीवन की बहुत सारी काया पलट होने वाली है, लेकिन उसके लिए मुझे थोड़ा सा समय चाहिए। जल्द ही लेकर आऊंगी, इंतजार करना। पर आज मैं कुछ आपको अलग बताने वाली हूँ जो मेरे ठाकुर जी ने मुझे सिखाया और मैंने आज आपके सामने ले आया। चलिए, क्या करना है आपको? अगर आपकी कुंडली के अंदर भी आपका शुक्र नीच का बैठा है, जिसका नीच का शुक्र होता है ना, ऐसा व्यक्ति कभी भी लॉयल नहीं रह पाता। ऐसा व्यक्ति कभी भी अपने एक लाइफ पार्टनर के साथ संतुष्ट नहीं होता। ऐसे इंसान को बहुत सारी वैरायटीज चाहिए होती है, प्रेम में भी, जीवन में भी, अपने दोस्तों में भी और अपने काम में भी। ऐसा इंसान कोई भी काम आसानी से कर नहीं पाता। उसे मेहनत नहीं चाहिए, उसे दिखावा चाहिए। जिसका शुक्र नीच का होता है, ऐसा व्यक्ति हमेशा नीच लोगों की संगति में रहता है। उसे कभी अच्छा, ज्ञानी, सद्गुणी इंसान नहीं मिल पाता। नीच लोगों की वजह से ही उसकी जिंदगी बनती है और बर्बाद होती है।
अगर आपकी कुंडली में शुक्र मंदा है, अच्छा नहीं है, मंदा है, और आपके शुक्र पर्वत पर भी बहुत ज़्यादा लाइंस हैं और आपका शुक्र पर्वत दबा हुआ है, या आपके शुक्र पर्वत के ऊपर इस तरह के निशान या चिन्ह हैं जो आपके शुक्र को बर्बाद कर रहे हैं, मंद कर रहे हैं या खराब कर रहे हैं, तो आपको क्या करना चाहिए? अगर आपको डायबिटीज़ का प्रॉब्लम है, इसका मतलब आपकी कुंडली में शुक्र कहीं ना कहीं इफेक्टेड है। अगर आपको यूरिनरी प्रॉब्लम होती है, इसका मतलब आपका शुक्र कहीं ना कहीं आपके लिए परेशानी का कारण बना हुआ है। अगर आपको पेट संबंधी दिक्कतें रहती हैं, इसका मतलब शुक्र कहीं ना कहीं आपको दिक्कत कर रहा है। अगर ये सारी प्रॉब्लम्स आपके साथ हैं तो आपको तीन महा उपाय बताने जा रही हूँ, जिनको करने मात्र से आपके जीवन के अंदर बदलाव आना चालू हो जाएगा। शुक्र की पीड़ा अगर किसी भी तरीके से आपको पीड़ित कर रही है तो आपको क्या करना चाहिए? पहला काम, शुक्रवार के दिन नहाने के पानी में दही और चंदन मिलाकर नहाना स्टार्ट कर दीजिए। आपके जीवन की रूपरेखा बदल जाएगी, आपके जीवन की काया पलट हो जाएगी। शुक्र धीरे धीरे काम करेगा, लेकिन आपके अंदर आकर्षण पैदा करेगा, अपना तत्व लेकर आएगा, लोग आपको अप्रेज करने लगेंगे, आपके प्रति आपके अपनों का ही रंग रूप और नजरें बदल जाएंगी। अगर आपका शुक्र बहुत ज़्यादा खराब है तो आपको क्या करना चाहिए? आपको शिव मंदिर के पंडित के नित नियम से पैर ज़रूर छूने चाहिए। शिव मंदिर के पंडित को शुक्रवार के दिन सफ़ेद वस्त्र ज़रूर देना चाहिए। शिव मंदिर के पंडित को आपको मीठा भोजन शुक्रवार के दिन ज़रूर खिलाना चाहिए। अगर आपका शुक्र किसी तरीके से आपको पीड़ा दे रहा है, कभी भी छोटी बच्ची का तिरस्कार मत करिए। किसी छोटी बच्ची को कुछ भी अपने मुंह से अपशब्द मत बोलिए। अक्सर हमें रेड लाइट पे या हमें कहीं पर भी छोटे बच्चे भीख मांगते हुए मिल जाते हैं और हम उनको बोलते हैं चल हट, जाओ यहाँ से, अभी नहीं, ये वो, ऐसा कभी भी मत करिएगा। अगर आप ऐसा कुछ भी करते हैं तो ये आपके जीवन को विनाश की तरफ लेकर जाएगा और आपके जीवन में आने वाले सारे सुखों को आपको अभाव में बदल देगा। एक बात ध्यान रखिएगा, जिसका शुक्र अच्छा नहीं होता ना, ऐसा व्यक्ति कितनी भी हाइट पर पहुंच जाए, ऐसा व्यक्ति अरबपति भी क्यों ना हो जाए, वो उन सुखों को भोग नहीं पाता। इसलिए कुंडली के अंदर शुक्र का अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आपका शुक्र अच्छा नहीं है तो आपका तीसरा महा उपाय बता रही हूँ जो आपको शुक्रवार की रात्रि को करना है। शुक्रवार की रात्रि को आपको सफ़ेद वस्त्र पहनने हैं और उसके बाद में आपको एक कटोरे के अंदर, खुले पात्र में रखिएगा, एक कटोरे के अंदर आपको जल भरना है। उस जल के अंदर आपको पांच बूंद इत्र की मिला लेनी है। तत्पश्चात आपको बैठकर शुक्र के मंत्र का जाप करना है। कम से कम 108 बार आप शुक्र के मंत्र का जाप करेंगे और उसके बाद इस पानी को आप धीरे-धीरे करके अपनी आंखों पे, अपने सिर पे, अपने हाथों पे, अपने पैरों पे, और अपने गुप्तांग पर लगाएंगे। करके देखिए, 11 शुक्रवार पूरे होते होते आपकी कुंडली में बैठा हुआ आपका नेगेटिव शुक्र भी आपके लिए पॉजिटिव रिजल्ट्स देने लगेगा। जो लोग समुद्र के किनारे रहते हैं, नदी नहीं समुद्र के, जो लोग समुद्र के किनारे रहते हैं उनको शुक्रवार की रात्रि को जाकर कच्चा दूध समुद्र में ज़रूर चढ़ाना चाहिए। ऐसा करने से भी आपका शुक्र अच्छा हो जाता है। चलिए चलती हूँ, फिर आऊँगी कुछ नया कुछ अलग कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना भी और उनका भी जिनसे आप बहुत प्यार करते हैं। मैं फिर जल्द आपसे मिलने आऊँगी, तब तक के लिए अपने इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप मुझे मेरे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप अपने कमेंट्स में हमें नए नए टॉपिक्स ज़रूर देते रहा करिए, हमारे लिए वो बहुमूल्य होते हैं। उन्हीं के आधार पर कुछ रिसर्च करके नया लाने की कोशिश नित नियम से करती हूँ मैं। चलिए चलती हूँ, ख्याल रखना और मेरा इंतज़ार करना। मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।
सारथी माँ त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी Maa Trishla पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी Maa Trishla लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।